हे नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं September महीने में रिलीज़ होने वाले पांच स्मार्टफोन के बारे में, जिसमें पहला नंबर पे है Galaxy S twenty four ultra F E, जो कि September महीने में हो रहा है, जिसमें आपको एक सौ बीस हर्ट्ज का एमोलेड डिस्प्ले मिलेगा, चार हज़ार पाँच सौ एम एच का बैटरी बैकअप मिलेगा और इसमें जो प्रोसेसर होगा एक्सिनोस चौबीस सौ चीपेस्ट होगा, ठीक है। तो चलिए दूसरे नंबर के मोबाइल फ़ोन पर चलते हैं, जहां पर आपको वीवो टी थ्री अल्ट्रा मिलेगा, जिसके अंतर्गत आपको six point seven eight inch full H D plus three D curve display मिलेगा, जो कि एमोलेड डिस्प्ले के साथ होगा। एक सौ बीस हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट होगा, मीडियाटेक डायमेंसिटी बयानबे सौ प्लस होगा और डबल स्टीरियो स्पीकर होगा, जो कि आपके सामने प्रेजेंट है, जो कि बारह September दो हज़ार चौबीस को रिलीज़ होने वाला है। तो वेट कीजिए दोस्तों। बात करें तीसरे नंबर की, तो यहाँ पर आपको मोटोरोला रेजर 50 मिलेगा, जिसमें आपको L T P O AMOLED display, MediaTek Dimensity तिहत्तर सौ, I P X water protection, पचास मेगापिक्सल प्लस तेरह मेगापिक्सल डबल कैमरा सेटअप और बत्तीस मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा, बयालीस एम एच का battery backup, three point six external display मिलेगा, जो कि दस September को रिलीज़ होने वाला है। चौथे नंबर पर आता है फिर मोटोरोला रेजर 50, ठीक है। तो यहाँ पर आपको इस डिस्प्ले साइज मिलेगा six point four P O L E D flat display और 50 मेगापिक्सल मेन कैमरा, साथ ही कॉम्पैक्ट डिजाइन वेगन लेदर, जो कि मिल एस टी डी एट्टीन, ठीक है, टेन एटी टेन होगा, जो कि 18 September को रिलीज़ होने वाला है। दोस्तों अब बात करते हैं Redmi Note 14 सीरीज़ के बारे में। तो ये दो वेरिएंट में आ रहा है, ठीक है। यहाँ पर Note 14 Pro और Note 14 Pro Plus, जिसमें आपको Note 14 Pro में मिलेगा 1.5 के फ्लैट OLED एक सौ बीस हर्ट्ज रिफ्रेश रेट और Note 14 Pro Plus में मिलेगा 1.5 के कर्व्ड OLED एक सौ बीस हर्ट्ज का, ठीक है। और यहाँ पर Snapdragon seven S Gen three जो कि Note 14 Pro में मिलेगा, MediaTek Dimensity तिहत्तर सौ पचास जो कि Note 14 Pro Plus में मिलेगा, जो कि September महीने में रिलीज़ हो रहा है।